मेरे प्यारे बच्चों को नमस्कार, उम्मीद करते हैं आप स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। मैं आर के मिश्रा रात को 9 बजे 9 मिनट का शो लेकर के आप लोगों के बीच में लाइव हूँ। बेसिकली मैंने आप लोगों से कमिटमेंट किया था कि Dimensions Less Numbers का ज़बरदस्त आप लोगों को ट्रिक समझाऊंगा और पेपर में बहुत आसानी से एक नंबर आप लोगों को स्कोर करवाऊंगा। तो अगर आपकी ब्रांच सिविल है, आपकी ब्रांच मैकेनिकल है, आप चाहते हैं अपने पेपर में एक नंबर को इंश्योर करना, तो आज इस सीरीज़ का कौन सा पार्ट है, बीसवां पार्ट है। तो मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि जल्दी से सभी लोग आ जाओ और सेशन में मैं आप लोगों के बीच में लाइव हूं, सारे Dimensions Less Numbers को ज़बरदस्त तरीके से डिस्कस करता हूं। वीडियो शुरू करने के पहले मैं आप लोगों को बता दूं, सबसे पहले मैं आप लोगों को ये समझाने की कोशिश करूंगा कि Dimensions Less Numbers की ज़रूरत क्यों पड़ गई। देखो, हम बनाते हैं किसी भी चीज़ की दो चीज़, जैसे टरबाइन बनाना होता है तो सबसे पहले मैं आप लोगों को, अगर मैं आपके कमेंट नहीं पढ़ रहा हूँ इसका मतलब ये नहीं कि मैं आप लोगों के बीच में लाइव हूँ। पूरा Dimensions Less Numbers जो एक से डेढ़ घंटे में पढ़ते हैं उसको हमारी तैयारी है कि रात को नौ बजे नौ मिनट में ही समझ लें। तो हम उसका टरबाइन बनाते हैं तो टरबाइन का सबसे पहले मॉडल बनाते हैं, फिर प्रोटोटाइप। मॉडल और प्रोटोटाइप के बीच में तीन तरह की सिमिलरिटी होनी चाहिए। एक हमारी ज्योमेट्रिक, ज्योमेट्रिक में क्या होता है कि मॉडल और प्रोटोटाइप का डायमेंशंस के रेशियो एक कांस्टेंट होना चाहिए और वो बराबर होना चाहिए। जैसे length of the model by length of the prototype का रेशियो होगा, height of the model by height of the prototype का ratio, width of the model by width of the prototype का रेशियो जो होना चाहिए वो बराबर होना चाहिए। और एक चीज़ याद रखिएगा, तो मेनली हम डायमेंशन, Dimensions Less Numbers जो पढ़ते हैं तो हमारा उद्देश्य होता है मेरे भाई कि हमारा उद्देश्य होता है कि मॉडल और प्रोटोटाइप के बीच में कौन सी सिमिलरिटी रहे, डायनेमिक। डायनेमिक का मतलब होता है कि जैसे आपका viscous force on model by viscous force on prototype must be equal to the, uh, pressure force of model by pressure force of the आपका प्रोटोटाइप। तो ये अगर रेशियो अगर आपका बराबर है तो इसका मतलब हमारा डायनेमिक सिमिलरिटी है। तो मॉडल और प्रोटोटाइप के बीच में बहुत दूर की बात है, डायनेमिक सिमिलरिटीज को मेंटेन करने के लिए हम Dimensions Less Numbers को पढ़ते हैं। ये चीज़ याद रखिएगा, ये चीज़ याद रखिएगा। अब जैसे अगर मॉडल और प्रोटोटाइप के बीच में हमारा डायनेमिक सिमिलरिटी है तो एक बात ये भी याद रखिएगा कि हमारा काइनेमेटिक भी होगा, ज्योमेट्रिक भी होगा। काइनेमेटिक में क्या होता है कि जितनी भी हमारी काइनेमेटिक प्रॉपर्टीज होती है ना, उनके रेशियो बराबर होना चाहिए। जैसे velocity of model by velocity of prototype का ratio discharge of model by discharge of prototype के बराबर होना चाहिए। ये दिमाग में रखना आप लोगों को। अब सुनो, यहाँ पे एक सर्कल बनाया गया है जिसमें डायनेमिक सिमिलरिटी के अंदर काइनेमेटिक और ज्योमेट्रिक भी आ रहा है, लेकिन ज्योमेट्रिक सिमिलरिटी के अंदर काइनेमेटिक और डायनेमिक नहीं आ रहा है। इसका मतलब ये है कि अगर मुझे काइनेमेटिक और ज्योमेट्रिक सिमिलरिटी मेंटेन करना है तो अगर मैं मॉडल और प्रोटोटाइप के बीच में डायनेमिक सिमिलरिटी को मेंटेन कर दूं तो हमारा ये दोनों भी हो जाएंगे। और डायनेमिक सिमिलरिटी कहीं ना कहीं बताता है कि हमने Dimensions Less Number को बराबर कर दिया है। ये दिमाग में आप लोगों को रखना है। अब मेरे बच्चों एक चीज़ याद रखना, अब मैं आगे की बात करूं अगर आपको, तो देखो बहुत सारे हमारे जब मॉडल और प्रोटोटाइप पे टेस्टिंग करते हैं, जैसे एक मॉडल होगा एक प्रोटोटाइप होगा, टेस्टिंग के दौरान बहुत सारे फोर्सेस एक्ट करते हैं। जैसे बच्चों मैं आपको बोलूं कि ये हमारा एक टरबाइन है, आ, आपका टरबाइन हो सकता है, आपका एक शिप हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। जैसे आपका एक शिप है, कुछ भी हो सकता है, एक पनडुब्बी है, इन सब पे हमारा डिफरेंट टाइप्स ऑफ फोर्सेस रख सकते हैं। जैसे inertia force rho L V square, इस पे हो सकता है विस्कस फोर्स लगे म्यू वी एल, हो सकता है इस पे प्रेशर फोर्स लगे पी इंटू ए, ए को हम एल स्क्वायर, तो पी इंटू एल स्क्वायर। हो सकता है सरफेस टेंशन फोर्स लगे सिग्मा इंटू एल। और मैं आपको बता दूं इन सभी फोर्सेस को आप Fluid Mechanics में पढ़ चुके हो, मतलब इन सभी पे ये हमारे फोर्सेस लग सकते हैं। अब एक हमारा gravity force m into g rho L cube into g, एक हमारा इलास्टिक फोर्स जो कि हमारा के इंटू एल स्क्वायर, जो कि हमारा क्या के इंटू एल स्क्वायर। तो मेरे बच्चों ये हमारे डिफरेंट काइंड ऑफ फोर्सेस आपके रख सकते हैं टरबाइन पे एंड शिप पे। ये चीज याद रखना आप लोग, टरबाइन और किस पे जरा बताइएगा, शिप पे। मेरे भाई एक चीज समझना आप लोग, ये चीज समझना आप लोग, ठीक है। अब देखो, अब इन्हीं सारे फोर्सेस के बेसिस पे पहला जो हमारा Dimensions Less Number है इनर्शिया। अच्छा, जितने भी हमारे Dimensions Less Number होते हैं ना सबके ऊपर, अच्छा मैं आपको अभी सबके डेफिनेशन बता देता हूँ, फार्मूला बता देता हूँ, फिर उसके बाद सबके यूज आपको बता देता हूँ, फिर आपको ट्रिक में बताऊंगा। तो जब पूरा वीडियो देखोगे ना तब जा करके आपको समझ में आएगा। तो देखो Dimensions Less Number में सबसे पहले रेनॉल्ड्स नंबर, और सब में हमारा इनर्शिया फोर्स ऊपर आएगा, नीचे की चीज बदलती जाएगी। अगर किसी में हमारा विस्कस फोर्स आ रहा है ना, इसका मतलब उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन में अगर विस्कस फोर्स डोमिनेंट करेगा ना, तो आप ये समझ जाइएगा विस्कस फोर्स वहां पे आएगा। तो यहाँ पे रेनॉल्ड्स नंबर का फार्मूला होगा rho V L by mu. और याद रखना रेनॉल्ड्स नंबर हमारा मॉडल और प्रोटोटाइप का बराबर होना चाहिए, तभी जाकर के हमारा उसके बीच में डायनेमिक सिमिलरिटी होगा। अगर हमने कहीं पे किसी एप्लीकेशन में रेनॉल्ड्स नंबर, रेनॉल्ड्स मॉडल का यूज किया, तो रेनॉल्ड्स मॉडल के according Reynolds number of model must be equal to the Reynolds number of prototype. अब मेरे भाई एक होता है वेबर नंबर, तो वेबर नंबर के अकॉर्डिंग हमारा, अब देखो इसमें हमारा अंडर रूट नहीं होता है, इसको हम यूज करते हैं inertia force by surface tension का रेशियो का under root, square root ratio of inertia force by surface tension. तो इस नंबर का हम यूज वहां पे करेंगे जहां पे हमारा सरफेस टेंशन फोर्स डोमिनेटिंग हो, जैसे कैपिलरी एनालिसिस में सरफेस टेंशन फोर्स हमारा क्या होता है, बहुत ज्यादा डोमिनेट करता है। और इसके according weber number of model और वेबर नंबर ऑफ प्रोटोटाइप, अगर इन दोनों, अच्छा इसके डायमेंशन इसलिए नहीं होंगे क्योंकि दोनों फोर्सेस के रेशियो है। वेबर नंबर ऑफ मॉडल और वेबर नंबर ऑफ प्रोटोटाइप बराबर होना चाहिए। अगर हमने बराबर कर लिया तो कैपिलरी एनालिसिस में मॉडल और प्रोटोटाइप के बीच में डायनेमिक सिमिलरिटी होगी। फिर उसके बाद मेरे भाई यहाँ पे फ्राउड नंबर, फ्राउड नंबर को याद करने का तरीका, इसमें देखो हर किसी में इनर्शिया फोर्स हमारा ऊपर आएगा, नीचे inertia force by gravity force, square root ratio, इसका फार्मूला हो जाएगा V by under root L G. याद रखना ओपन चैनल फ्लो की एनालिसिस में या वहां जहां पे ग्रेविटी फोर्स सबसे ज्यादा डोमिनेंट करेगा उसमें हम फ्राउड मॉडल का यूज करते हैं। फ्राउड मॉडल के according Froude model of Froude number of model must be equal to the Froude number of prototype. अगर इन दोनों को हम बराबर कर रहे हैं इसका मतलब उस एप्लीकेशन में हम कौन सी सिमिलरिटी को मेंटेन कर रहे हैं, डायनेमिक सिमिलरिटी को मेंटेन कर रहे हैं। और हमारा यदि डायनेमिक सिमिलरिटी है मॉडल और प्रोटोटाइप के बीच में तो हमारा काइनेमेटिक और ज्योमेट्रिक दोनों होगा। याद ये रखना है, हमें ये चीज को इंश्योर करना है कि जब भी हम किसी पाइप को बनाते हैं, किसी भी ओपन चैनल फ्लो को बनाते हैं, किसी भी टरबाइन को बनाते हैं, किसी भी डैम को बनाते हैं, सबसे पहले उसका छोटा सा प्रतिरूप, जैसे उसका हम मॉडल तैयार करते हैं, उस पर हम सारी टेस्टिंग करते हैं। जब वो ओके होता है तो हम एक बहुत बड़ा प्रोडक्ट जो हमारा एक्चुअल प्रोडक्ट होता है उसका रेप्लिकेट या डुप्लीकेट बनाते हैं उसी साइज का, उसको हम प्रोटोटाइप बोलते हैं। अब इसमें याद रखना, जैसे कि मॉडल हमारा एकदम छोटा होता है, मॉडल हमारा एकदम छोटा होगा, प्रोटोटाइप एग्जैक्ट हमारा जो प्रोडक्ट बनने वाला है वो इसी जैसा होगा। और Froude model of Froude number of model must be equal to the Froude number of prototype. और अगर हमने ये दोनों को बराबर कर दिया तो डायनेमिक सिमिलरिटी आ गया। इसको हम वहां पे यूज करेंगे, जैसे आपको याद होगा ओपन चैनल फ्लो के एनालिसिस में इसको ज्यादा यूज करते हैं। एक होता है यूलर्स नंबर, जो कि under root inertia force by elastic force का रेशियो। यूलर्स नंबर में हमारा याद रखिएगा इनर्शिया फोर्स बाई हमारा प्रेशर फोर्स होता है, याद रखिएगा कौन सा प्रेशर फोर्स, तो इनर्शिया। अच्छा, इसको हम वहां पे यूज करेंगे जहां पे हमारा कौन सा फोर्स डोमिनेंट कर रहा होगा, प्रेशर फोर्स। तो इसका formula P into L square. तो Euler's number of model must be equal to the prototype. अच्छा, जो अगर नीचे आएगा तो उसको हम उस एप्लीकेशन में यूज करेंगे जहां पे वो डोमिनेंट करने की कोशिश करेगा। क्या करने की कोशिश करेगा? डोमिनेंट करने की कोशिश करेगा।
तो ये चीज़ याद रखना। अब मेरे भाई यहाँ पे उसके बाद एक होता है मैक नंबर। तो मैक नंबर होता है under root inertia force by elastic force, जो कि फार्मूला हो जाएगा, इसको सॉल्व करोगे तो एल से एल कैंसिल आउट, और इलास्टिक फोर्स का फार्मूला के इंटू एल स्क्वायर, तो एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कैंसिल आउट, तो V by under root K by rho, K हमारा बल्क मॉडुलस है, तो अंडर रूट के बाई रो को ना हम सी बोलते थे, सी हमारा क्या है, स्पीड ऑफ साउंड है। तो आपने मैक नंबर का एक और फार्मूला पढ़ा हुआ है, velocity of fluid by velocity of sound. Mach number of model must be equal to the Mach number of prototype, ये दिमाग में रखना है मेरे भाई। और इसको हम जैसे कि सुपरसोनिक, हाइपरसोनिक या सबसोनिक फ्लो में इस नंबर का यूज करते हैं मेरे भाई। तो इसका हम वहां पे यूज करते हैं जहां पे इलास्टिक फोर्स हमारा बहुत ज्यादा होता है। कंप्रेसिबल फ्लो की एनालिसिस में इस नंबर का बहुत जबरदस्त यूज किया जाता है। अब सुनो मेरी बात ध्यान से, एक होता है काची नंबर। काची नंबर में कुछ नहीं होता है, ये स्क्वायर रूट हट जाता है, बस स्क्वायर रूट हट जाता है, तो simply inertia force by elastic force के रेशियो को हम काची नंबर बोलते हैं। तो ये सारे हमारे Dimensions Less Numbers हैं। इन सभी नंबरों का उद्देश्य है मॉडल और प्रोटोटाइप के बीच में डायनेमिक सिमिलरिटी को मेंटेन करना, और किसी भी चीज़ को बनाने के पहले हम उसमें डायनेमिक सिमिलरिटी अगर है, इसका मतलब आपका प्रोडक्ट ओके है, आप मैन्युफैक्चरिंग को दे दीजिए, हजारों यूनिट बनाओ चाहे लाखों, कोई टेंशन की बात नहीं है। लेकिन मेरे भाई इनको याद कैसे करोगे? देखो एक ट्रिक है, र फे र फे वम व ज प से। जैसे रेनॉल्ड्स नंबर में क्या होगा, देखो सब में कॉमन क्या है, इनर्शिया फोर्स हमारा कॉमन है, तो रेनॉल्ड्स नंबर में अंडर रूट इनर्स, रेनॉल्ड्स नंबर में क्या, inertia force by viscous force, और पहले में हमारा अंडर रूट नहीं होता है, बाकी सभी में अंडर रूट होता है। जैसे फ्राउड में क्या होगा, under root inertia force by gravity force. Euler's number में क्या, under root inertia force by pressure force. Weber number में क्या, यहां पे डब्ल्यू कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, ये समझना। तो वेबर नंबर में क्या, in, iners, under root inertia force by surface tension force. Mach number में क्या, under root inertia force by elastic force. तो इस तरीके से आप, ये ऊपर हमारे Dimensions Less Numbers हैं और ये हमारा नीचे आने वाला पैरामीटर है, तो इस तरीके से आप सारे Dimensions Less Numbers को आसानी से याद कर सकते हैं। र फी वम व ज प से, बहुत पुरानी ट्रिक है और आपको इस तरीके से यूनिक टेक्निक से याद कर सकते हैं। तो अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लगती है तो आप लोग रेगुलर शाम को 9 बजे ज़रूर मेरे साथ आइएगा, हर एक इंटरवल पे, एक एक दिन के गैप पे होती है, ठीक है। तो कीप लर्निंग, कीप वॉचिंग, अपना ख्याल रखो, अपनी पढ़ाई करो ज़बरदस्त तरीके से, और मेरे साथ आप लोग बने रहो। इसकी पूरी एक आपको प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उसका एडवांटेज उठा सकते हैं मेरे साथ। तो धन्यवाद। वीडियो कैसा लगा, मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों के कमेंट नहीं दिया हूँ, बट आप लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन कंटेंट रिकॉर्ड कर दिया हूँ। तो वीडियो खत्म हो जाने के बाद एक बार बताना ज़रूरी है आपको।